हेलो एवरिवान, विल्कम बाक तो माई यूट्यूब चानल, सो बच्चो, आप लोगों की स्टडीज एम्स नर्सिंग हो, पेरामेडिकल हो, बहुत अच्छी चल रही होगी, इस वीडियो में मैं हाज आप लोगों को एक बहुत इंपोर्टेंट अपडेट बताने वाले हू मैं इस इंपोर्मेशन को बहुत अच्छे से सुन ले ना, क्योंकि अगर आप लोगों ने ये गलती कर दी, तो आप जितना चाहे प्रप्रेशन कर लो अभी, एम्स नर्सिंग हो, पेरामेडिकल हो, कोई आपको एम्स नर्सिंग या पेरामेडिकल में सीट नहीं दिला सकता आप लोगों का कितना ही अच्छा रेंक क्यों ना आजाए, लेकिन एम्स कभी भी आपको सीट नहीं देगा, तो ये गलती कोई भी बच्चा नहीं करेगा, इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना, क्योंकि ये इंफोर्मेशन मेरे पास इतने सारे बच्चों का रिक्वे अब देखो बच्चों एक इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के लिए यहां पे ये रहने वाली है, कि एम्स ना अपने एक लिस्ट जारी की है, कि आप लोगों के पास ये सारे डॉक्युमेंट्स अवलेबल होने चाहिए, और उन डॉक्युमेंट्स की उन्होंने एक स्पेसिफिक डेट बताई हुई है, कि एक डॉक्युमेंट्स इस डेट से इस डेट के बीच में ही बने होने चाहिए, अब एक चीज आप सोच रहोंगे, मैम हम लोग लोग बात बनवालेगे, बटा नहीं बनवाप आओगे अप लिग्जाम के बात क्योंकि इसकी करते रहना, आपकी सारी महनत वेस्ट हो जाएगी, अब मैं आप लोगों को सारी डॉक्युमेंट्स यहां पर बताने वाली हूँ कि आप लोगों को कौन कौन से डॉक्युमेंट्स की रिक्वार्मेंट्स पड़ेगी, आप लोग जो महनत कर रहे हो उस महनत का जब लोगों प्रिंट आप लोगों कि वहनत वेस्ट नाहूं तो फटा ज्ञान से सुनना, सबसे पहली चीज आप लोगों को यहां पर लगेगी कि जब आप लोगों को तो को यहां पर लोगों प्रिंट ऑलोपी शुम्न द स्वाइनल इप प्रिंट आउट निकाल के रखा हुए तो फाइनल रिजिस्ट्रेशन के स्लिप आप लोगों की लगेगी एम्स के तुरूज एड्मिट काड आएगा प्लीज कोई भी बच्च आपने एड्मिट काड नहीं खुएगा बहुत इंपॉर्टेंट यह बता रही हुए जो एड्मिट काड है दो तीन कॉपी बनवाके लग लग लेना एंड वे सब कर देते हो गडबट इसके बाद आप लोगो का 12 में आप लोगो का 12 में आप लोगो की मार्क शीट लगेगी नेक्षीज आप लोगो का लगेगा सेल्फ अटेस्ट कॉपी उफ सेल्फ यह द्ग क्या है भर्ट सुआएप का लगोको लगेगा सेल्फ एकल्फ अपॉर्फ सेड़िट कॉप उप सीट काड़िख अगें वही तैंथ के लिएक लिए बन आप लोगो का लगेगा सिल्फ एकल प्सुपी औफ माट्शितो ऑगय और प्लस English, तो क्या क्या मैंने बता है, offer letter, seat allocation letter और final registration slip आप लोगों के पास है, admit card बहुत जल्दी आप लोगों का जाएगा, 10th की mark sheet अपनी check कर लो, इसके अंदा कोई नाम, mistake वगारा, कुछ भी गलुती तो नहीं है, पापा का नाम की spelling सही है, मदर के नाम की spelling सही है, date of birth सही ह आपकी हर एक personal detail, 10th और 12th के mark sheet से, प्लस आपकी अधा card से match कर रही या नहीं कर रही है, नहीं कर रही है, तो प्लीज चेक करा लो, और सही करा लो अभी, अभी time है, बाद में, अगर आप कराओगे तो उसक अभी मैं आप लोगों को, सिंपल तरीका हैं आपे बता रहीं कि क् मैं अपने last time में भी देखा था, जैसे आप लोगों को पता है, मेरा platform पे मैं paid counseling में कराती हैं और बच्चों को YouTube पे मैं counseling कराती हूँ, तो मेरे पास इतने सारे बच्चे ऐसे थे थे ना, जिन बच्चों का AIMS nursing में, परामेडिकल में selection रूख गया था, किस की वज़े से, क्य काम अगर मेरे पास इतने सार्टिवकेट नहीं होगा या मुझे कॉलिज नहीं मिलेगा, क्या मुझे सेलेक्शन यह, आपके पास category certificate नहीं है, तो आपकी, जो counseling हुआ as a general होगी, आपकी यह का कॉंसिंग हूँ अपको सीट मिल रहा है, बड़ जनेरल की नहीं मिल रहा हैं, त तोरा प्रफॉर्मा सारी चीज है मैं आप लोगों को यहां पर बताऊंगे कि कैसा आप लोगों का लगों का लिखना चाहिए अपनी वीडियो इधा शिफ्ट करके आप लोगों को दिखा रही हूं यह देख लिख रहा है नहीं दिख रहा है आप लोगों का जो फर्दर राउंड हो गए यू आर काटिग्री के अकॉर्डिंग होंगे तो आप लोगों को आपकी OBC, SC, S, C, S, T, E, N, का बेनेफिट्स न से वहां से उठाया है वहां पर डेट अपडेट नहीं हुए है बीसी नर्सिंग गजाम आट और नो जून दोनों में और परामेडिकल को जो जए ग्जाम हो 6 जुलाई में डेट का भी कंफुजन दालो तो अगर आप एक OBC कैंडिडेट है तो आपका जो डेट है आपका ज के लिए तो आज अपलाई करोगे तो आज की ही डेट मेंचन होगी और यह दोनों डेट इंफ्ल्यूड है आप नो जून में आट जून में भी बनना दे सकते हैं लेगें अगेन आएगा नहीं आएगा बनना जा पाएगा नहीं जा पाएगा तो मैं बोलते हूं रिस्क मत अब भी भी 10 दिन है आप लोगों के पास अपना OBC का सर्टिफिकेट बनना दे दो परामेडिकल वाले बच्चों के लिए टेट सुन लो 23 जून से लेके 22 जून के बीच का बना होना चाहिए 23 जून 2023 अब भी भी आप लोगों के पास टाइम है परामेडिकल वाले बच्चो के लिए तो प्लीज इसको अपडेट करा लो इस सिर्फ OBC के लिए है OBC हो EWS इन दोनों कैटेगरी के लिए स्पेशल डेट रिक्वाइड है जबकि SCST के लिए नहीं है सिर्फ उन्होंने बोला है कि कैटेगरी सट्टिफिकेट होना चाहिए सेंट्रल के प्रूव होना चाह है परामेडीकल का चूह है एक अपरिल से लेके 22 जून के बीच का बनाऊना चाहिए अगर इस डेट का अपका सर्टिफिकेट थो आपको आपका कैटेगरी का बेनधिट मिलेगा अल्स आपको का कैटेगरी बेनिफिट नहीं मिलेगा तो प्लीज मेरा रिक्वेस्ट आप ल अपिशल वेबसाइट नहीं आप लोगों पो यह बना के दिया हुआ है प्रफॉर्मा मैं वही आप लोगों पो दिखाऊंगी इदर जस्ट वेटा सेकेंड आजाओ देखें यह रहाँ यह आपका disability का है भाई disability के लिए भी ना यह पूपर एक लिस्ट बनाके देंगे कि इस लिस्ट तक इन इन हॉस्पिटल के अंदर आप लोगों का अभी disability के लिए कोई certificate कोई date वगारा कुछ नहीं है उसकी टेंशन मतले ना जितने आप लोगों के अंदर कोई फिजिकल डिसेबिलिटी का है कि आप लोगों के अंदर कोई फिजिकल डिसेबिलिटी है lokomotory disability है इस थैप लिए बोल कि अगर इस टाइब के pandemic है तो आपको PBD काॉ जो सीट है benefit हो मिलेंगा लाप्रोशीर दिशीर्षियों , लोस उसेंसेशिन हैं फिट सक्षेट निर लोस उसेंसेशना परेस लोस परेसिजों इन इंड साफिट्रीट मोबाईलिटी नियर या फिर इस्टे परेस डिशाल है बिलेगा इन वाले चैनल्डिजेट्स को मिलेगा ब्लाइड्ननेस इन एक एक चेक होगा आपका 3 by 60 हो चाहिए 10 by 200 हो चाहिए लो विजिन है एरिंग इंपेरमेंट है speech and language disability है अगर इस टाइप की है तो आप लोगों को आपका disability का certificate आपके पास हो ना चाहिए यह इनों ने बताया हुआ इवन और भी चीजे इनों यह आप आप इसको प्रॉपर्ली पढ़ ले ना अपने टेली ग्राम चानल पर आप लोगों को यह दे दुए हमोफिलिया है ब्लड डिसॉर्डर थेलिसीमा सिकल स्टीज इस टाइप के डिसीज है तो यूगल गेट बेनेफिट नेक्स प्रफॉर्म यह बताते है हमारे पास OBC NCL के ल अपने यहा लापने लूड़ने में, जापने एक मेंने कर डिसीजाईप अपने लौकल देल ले टुट हूने होगा बना गचछ अपने लुक आ शुक्रिद मुश तर्फिका बना आप जया पने बड़ों नहीं कि पंदाना अपने बड़ों की आपने बाटों को इसू सिया बनाने उनको सारी इंपरमिशन रहती है यह OBC वाला है EWS वाले बच्चे भी दिहांज अच्छा पहले SCST वाला भी देख लो भई यह SCST का इसमें कोई डेट मेंशन नहीं है दिख में हापे कोई डेट का कॉर्णन नहीं आता OBC के लिए और EWS के लिए डेट स्पेसिफिक है यह पूरा प्रफॉर्मा इन्होंने दे रखा है SCST वालों का EWS का किदर गया हमारा EWS का इन्होंने नहीं अटाश किया हुआ है यह मैंने मिस कर गया बट EWS का और OBC का अल्मोस सेम बनेगा क्योंकि दोनों में डेट स्पेसिफिक हुआ है यह आपको धियान रखना है यह वाला देख विटा यह जो EWS वाले बच्चे है उनके लिए सारे नोट्स क्लियर लिख्खे होने चाहिए कि आपका जो इंकम है उसमें इंकम में आपका आपकी प्रॉपर्टी कितने नाम है आपके नाम में अबिस है आपके फादर जो कि में परसन है कितनी उनकी सालरी है अगर अगर उनका है तो EWS बनेगा यह सारी डेटेल्स आप लोग जहां से भी बन आएंगे वो खुद कर ल प्लीज मैं आपको बोलती हूं कि यह वाली मिस्टेक पोई भी मत करना कि आप लोगों के पास कौंसलिंगे टाइम पर डॉक्यमें ना हुए तो अगर आप लोगों को जैसे होगा प्लस अगर आप लोगों के पास और भी कोई भी डिफिकल्टी मिली आपको सीट अगर आप लिफिकल्टी मिली आपको सीट रिपोजिट करना पड़ता है कि मैं यहां पर सारे डॉक्यमें विदिन टाइम परिएट संविट करा दो है तो आपको सीट्यूरिटी देना पड़ेगा वन लैक यह दिहान रख राइट और वह वह वन लैक आपको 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 सारी चीज समझ में आई होंगी और जो भी आप मिस्टेक अगर कर रहे होंगे मत करना आप लोगों ने बनवा रखा है डेट पापस से चेक कर लेना और बहुत अच्छी से प्रपैर करके चलो इंट्रेंस इंसाम के लिए मिलता है हम लोग हमारे नेक्स्ट वीडियो में आपको दिस्क्रिप्शिन में बल जाएगा। से यू इन नेक्स्ट वीडियो बाए व्रिवान